ये सद्गुण आ रहे हैं तो समझो आपके ऊपर बहुत भगवत कृपा है, आपकी भक्ति उत्तम भूमिका में पधार रही है। यदि ये सद्गुण नहीं है, इसके विपरीत चेष्टाएं हो रही हैं, तो आप सावधान हो जाइए, उन विपरीत चेष्टाओं को मत कीजिए और आदर्श महापुरुषों के इन सद्गुणों को हृदय में धारण कीजिए। सबसे पहला है अभयम। जो शरणागति है, शरणागति का सबसे पहला लक्षण है निर्भय, फिर निश्चिंत, फिर निशोक। ये निर्भय पहला लक्षण है। जहां कहीं भक्त को भय प्रकट होता है, कहीं भय की स्थिति हुई, तो तत्काल उसके हृदय में बल प्रकट होता है। मेरे प्रभु है ना, मेरे प्रभु सर्वत्र है, सर्वज्ञ है, सर्वशक्तिमान है, तत्काल वो निर्भय होता है। अगर स्वभाववश कोई भय आता है तो उसे प्रभु का चिंतन होता है। एक बार गंगा के किनारे भ्रमण कर रहे थे तो अंधकार में ये मन बड़ा कल्पनात्मक भय प्रकट करता है। रात्रि का समय था, सियार और उल्लू की आवाज आती है वहां गंगा किनारे, या तो उल्लू की आवाज आती है या तो सियार की आवाज आती है, और वो बड़ी भयावह होती है। कुछ ऐसा लगा कि भयावह है कुछ सामने, एक भय सा व्याप्त हुआ। अब उसी भय में थोड़ी दूर पर एक प्रकाश लिए, ऐसा लगा कोई लालटेन लिए हुए है। मन में निर्भयता आई, तुरंत पश्चाताप हुआ, अरे धिक्कार है तुझे, इतनी दूर है वो कौन है मुझे पता नहीं, लेकिन लगा कोई है लालटेन लिए हुए, तो तुझे निर्भयता नहीं लगी। और सर्व प्रकाश पुंज मेरे प्रभु मेरे समीप है, तुझे उसकी याद नहीं आई। ये ये जो मन है ये सदैव भगवत विमुख होने की चेष्टा करता रहता है। हमारे पास कोई भी भयावह परिस्थिति आती है और कोई हमें दूर दिखाई देता है जिससे बिल्कुल परिचय नहीं, वो बिल्कुल सहायता नहीं करेगा, तो भी लगता है वो है और बिल्कुल हमारे समीप हमारे गोविंद हैं, हमारे कृष्ण हैं, हमारे प्रीतम हैं, और हमें उनकी याद नहीं आती कि वो है ना, सर्व सर्वज्ञ है, सर्वशक्तिमान है, सर्वत्र जो विराजमान है ना। भक्त वही है जो शरणागत वही है जो प्रतिपल प्रभु के सानिध्य का अनुभव करता है। मेरे प्रीतम है ना। अभयम, उसके हृदय में भय नहीं होता। भय कभी कभी स्वाभाविक जो भय होता है वो बड़े बड़े भक्तों में भी देखा जाता है। अचानक कोई आवाज हुई और भयभीत हो, ये विचार भय नहीं है, ये स्वाभाविक है, ये होगा।
वो विचार भय से युक्त नहीं रहता। भक्त कभी विचार भय, वो अंदर से विचार करके भयभीत नहीं होता। किसी भी भय परिस्थिति में वो प्रभु के चरणों का आश्रय ले, स्वाभाविक भय हो जाएगा। अचानक कोई आवाज आती है, अचानक कोई भयावह ऐसी आवाज आई या ऐसी कोई कुछ गिरा या कुछ ऐसा कोई चीख पड़ा तो एकदम वो ऐसा, तो ये ना समझे कि ये क्या भक्ति है, भयभीत हो गया। वो अचानक घटना घटती है और वो ऐसा हो जाता है, पर विचार भय उसके हृदय में नहीं होता है। अनिष्ट की आशंका से जो हृदय में घबराहट पैदा होती है उसका नाम भय है, और उस भय का सर्वथा भक्त के हृदय में अभाव होता है। अगर भय लग रहा है तो आप प्रभु के चरणों का आश्रय सुदृढ़ भावना से नहीं लिए हैं। कहीं कोई भय नहीं है, मन केवल कल्पना करता है भय की, कहीं भय नहीं। बड़े अंधकार में ऐसे सब भ्रमण करके देखा है, जहां कहीं भय लगा है वो मेरे मन की कल्पना होती है। सब आत्म स्वरूप में श्री कृष्ण है, किससे भय करे? ये जब बोध हो जाता है तब अभय पद को प्राप्त हो जाता है। यदि हमारे अंदर ऐसी धारणा नहीं तो हम भावना बनाएं, जहां मुझे भय लगता हो, जहां कभी ऐसा लगा कि यहां श्मशान है, यहां भूत है, यहां ऐसा हो सकता है, हम वहीं बैठे, स्वभाव जिद्दी रहा है, देखते हैं कहां कौन भय, और नाम स्मरण, कहीं कोई भय नहीं रहा, कहीं कोई भय नहीं है। और भयभीत तो हो जाओ तो अपने आप से भय लगने लगेगा। श्वास का भय लगता है, ज्यादा श्वास चल गई तो लगा कुछ आवाज आई, कोई है पीछे है क्या, अपने पैर की खुटक में वो भयभीत होने, कोई है पीछे चल रहा है, और लगने लगेगा पीछे चल रहा है। ये बहुत मन भय प्रदान करने वाला है। भगवत आश्रित को निर्भयता की तरफ भावना बढ़ानी चाहिए, क्योंकि ऐसी कौन सी विपत्ति है जो हमारे श्री कृष्ण की कृपा का उल्लंघन कर सके। सर्व सामर्थ्यशाली प्रभु विराजमान है, जिनसे काल भी थर्राता है, भयभीत होकर काल वर्ताव करता है, जिनसे भयभीत होकर के सूर्य तपता है, जिनके भय से वायु चलती है, जिनके भय से पृथ्वी जल में नहीं डूबती, चराचर जगत का जो शासन करने वाला ईश्वर है वो मेरा प्रभु है। समस्त लोकपाल जिनके भय से वर्ताव कर रहे वो मेरे प्रभु हैं और मुझे बहुत प्यार करते हैं, हर समय मेरे समीप रहते हैं, भले मेरे दृष्टि में नहीं आ रहे लेकिन हैं, मेरे समीप हैं, नाम रूप से हैं, मंत्र रूप से हैं, आनंद रूप से हैं, आश्रय उनका लिए वो है मेरे पास। ये बल जब जागृत हो जाता है तब भक्त निर्भय हो जाता है।
बाहर से आने वाला भय और भीतर से होने वाला भय, ये दो प्रकार के भय व्यक्ति को क्लेश देते रहते हैं, लेकिन भक्त दोनों भयों से मुक्त हो जाता है। बाहर का भय है कोई चोर, कोई डाकू, कोई हत्यारा, कोई व्याघ्र, कोई सांप या कोई भूत प्रेत, कोई भी बाहरी जो हमें आकर के कष्ट दे सकता है, हमारी हानि कर सकता है, उसको आशंका नहीं होती भक्त को। बाहर सांप, जैसे लोग कहते हैं, सांप को देखा, अरे मारो मारो, एक काट खाएगा मर जाओगे। अगर उसे काटना है तो आप जाओ, चाहे शीशे का एक मकान बनवा के अंदर बंद हो जाओ, जिस समय काटना है तो वहां खूंटी में टंगा हुआ वस्त्र या कुछ भी वो सांप बन के काट लेगा। काल बहुत बलवान है। और नहीं काटना तो सांप के बीच में सो जाओ, नहीं काटेगा पक्का। जंगल में भी रह के देखा है, ऐसा देखा। सेनपुर में आज भी कोई चला जाए देखे, बहुत पुराना जंगल, वहां बीछी सांप बिचखा पर ये सब घूमते रहते, कभी किसी को नहीं। अगर आपका विधान है तो एक से एक मंत्रवेत्ता लगाए थे श्री जन्मेजय जी परीक्षित जी के लिए, जिस समय अंतिम दिन था, सातवां दिन, बड़े बड़े मंत्रवेत्ता और एक खंभा, उसके ऊपर महल की रचना और आसपास सब मंत्रवेत्ता मंत्रों से कील दिया गया था। लेकिन तक्षक श्राप के वशीभूत होकर फल में एक छोटा कीड़ा बन के गया और जो ही उन्होंने ऐसे किया तो ही वो सर्प बन के काट लिया। क्यों भय करना? एक बार मृत्यु होनी, जब होनी वो निश्चित है, जिससे होनी वो निश्चित है। क्यों भयभीत होते हो? भय क्यों धारण करते हो? क्योंकि प्रभु का भरोसा नहीं, इसलिए भय धारण करते हो। कोई भी सृष्टि में आपकी हानि नहीं कर सकता, अमंगल नहीं कर सकता। प्रभु विराजमान है ना। जो होना है पक्का होगा, उसके लिए हम चिंतित क्या हो? जो नहीं होना पक्का नहीं होगा, उसके लिए हम क्यों बेपरवाह रहे? हरि स्मरण में मगन रहे, हरि रक्षा करते हैं। करो सदा तिनके रखवारी, जिमि बालक राखे महतारी। माँ जैसे बच, बच्चा तो खेल में मगन है, लेकिन माँ की दृष्टि केवल बच्चे पर है। कहीं कोई अमंगलकारी आकर आक्रमण न कर दे, कहीं कोई अमंगल कृत्य करके अपने को दुख ना पहुंचा ले। बाहर से आने वाले दुख और स्वयं से होने वाले दुख, दोनों की दृष्टि माता के प्रति रहती। माता देखती रहती कहीं ऐसा ये अमंगल खा न ले, छू न ले, ऐसा कर न ले, या कोई बाहर अमंगल आकर इसका कर न दे। ऐसे ही मंगल भवन हमारे आराध्य देव, करो सदा तिनके रखवारी, जिमि बालक राखे महतारी।
कभी-कभी स्वयं भय वर्ण किया जाता है। बीड़ी, सिगरेट, अफीम, भांग, शराब, तंबाकू, ये हम खाने लगते हैं कि हमें सुख मिलेगा, ये हम स्वयं भय पैदा कर रहे हैं। अब ये हमारे हृदय में आसक्ति पैदा करते हैं, हमारे हृदय को मलिन और हमारे शरीर में रोगों की बाहुल्यता प्रकट करने का अवसर देते हैं। और जब छोड़ने की बात आती तो हम भयभीत हो जाते हैं कि इनके बिना हम जी नहीं सकते हैं, हम रह नहीं सकते। ये स्वयं आप व्यसन करके अपने को भयभीत कर रहे हैं, अपने अंतःकरण को मलिन कर रहे हैं, उस आसक्ति से बांध रहे हैं। आप समझते हैं कि कहीं ना कहीं ये आपके शरीर को चैतन्यता प्रदान करता है, ये आपको आनंद प्रदान करता है। यही मूढ़ता है। आप भय का वर्ण कर रहे हैं। उपासक को कभी भी कोई भी व्यसन का आश्रय नहीं लेना चाहिए, कोई नशा नहीं करना चाहिए। ये कायरता प्रकट हो जाती है कि हम इस व्यसन के बिना रह नहीं सकते, इसके बिना जी नहीं सकते, भय उपस्थित हो गया। अपने वर्ण आश्रम आदि के अनुसार कर्तव्य पालन करते हुए प्रभु की आज्ञा के विरुद्ध काम ना हो जाए हमसे, ये भय हमारा मंगल करेगा। हमें जो वर्ण आश्रम के अनुसार उपासना मिली, साधना मिली, या हमारी शरणागति के अनुसार जो उपासना मिली, उसमें कोई त्रुटि ना हो जाए, ये भय अवश्य होना चाहिए। ये भय अभय करने वाला है, इसमें बेपरवाही नहीं चलेगी। डरपत रहो भक्तन के अपराध सो डरपत रहो, डरते रहो कहीं इस त्रिगुण के सलिल में फिसल करके तुम्हारे द्वारा कोई ऐसा आचरण न बन जाए जो भगवत आज्ञा गुरु आज्ञा से विमुख कर दे। यही डर ही डरपि हरिवंश हित जिनो भ्रमई गुण सलिल पर, जिहि नामन मंगल लोक तिहु सुहरि पद भज न विलंब करे। ये डर बनाए रखना चाहिए। बाहर से कोई चोर आएगा, हिंसक आएगा, कोई भूत प्रेत आएगा, कोई आदि आदि, ये डर बिल्कुल मत रखो। प्रभु है ना, पक्का समझ लो, कभी ऐसा नहीं हो सकता। मेरे प्रभु से पास होकर ही कोई तुम्हें छू सकता है, और वो पास करेंगे तो मंगल भवन है, अमंगल होने नहीं देंगे। और त्रिभुवन में कोई ऐसी सामर्थ्य नहीं है, कोई शक्तिवान नहीं है कि वो भक्त का अमंगल कर सके। प्रभु उसके सुरक्षा में रहते हैं। पता थोड़ी था अम्बरीश जी को कि सुदर्शन चक्र हमारी सुरक्षा में है। महान तपस्वी दुर्वासा ने कृत्या प्रकट की, तत्काल सुदर्शन जी प्रकट हो गए, कृत्या को नष्ट करके दुर्वासा को दौड़ाया, त्रिभुवन में दौड़ाया।
विश्वास रखो, हर समय हम प्रभु की शक्तियों से सुरक्षित हैं, क्योंकि प्रभु का नाम, प्रभु का स्मरण चल रहा है, हम प्रभु के शरणागत हैं। इसलिए बाहर का भय तो कोई रखना नहीं, स्वयं से कोई भयभीत आचरण करे ना। ये व्यसन करना स्वयं भय को बुलावा देना है। आसक्ति में फंस करके अब उसे छोड़ने में आप घबरा रहे हैं कि बड़ा भय लग रहा है, मैं इसके बिना रह नहीं सकता, इसके बिना जी नहीं सकता, और वो कोई न कोई आपके शरीर की हानि करेंगे, वो आपको भय पहुंचाएंगे, अंतःकरण मलिन करेंगे, वो रागात्मक व्यसन की वृत्तियां आपको कमजोर कर देंगी। ये स्वयं से कोई ऐसा आचरण भय वाला करे ना। हम जो उपासना मार्ग में है, इस बात का भय रहना चाहिए कि कहीं हमारी उपासना में त्रुटि ना हो जाए, कहीं गुरु, संत, वैष्णव, पूज्यजन इनके अवहेलना ना हो जाए, इनका अपमान ना हो जाए, हमारे द्वारा कहीं शास्त्र के विरुद्ध आचरण न बन जाए, कहीं वैष्णवता के विरुद्ध आचरण न बन जाए। इस प्रकार का भय उपासक के हृदय में रहना चाहिए और ये भय उसे अभय पद प्रदान करता है। गुरुदेव का डर और ये समाज क्या कहेगी, इस बात का डर हमारे द्वारा कोई ऐसा आचरण न बने जिससे समाज की श्रद्धा नष्ट हो, जिससे समाज के हम निंदा के पात्र बने, हमारी कोई ऐसी करनी ना हो जो शास्त्र के प्रतिकूल हो। अगर ऐसा उपासक डरता रहता है तो इस संसार समुद्र को पार कर जाता है, वो माया पर विजय प्राप्त कर लेता है। अभय होए जो तुम्हें डेराई। जो गुरुदेव को डरता है, प्रभु को डरता है, वैष्णव जनों से ये डरता रहता है कि कहीं इनकी अवहेलना न हो जाए, कहीं इनका अपराध न बन जाए, वो अभय हो जाएगा, वो अभय पद में आरूढ़ हो जाएगा। इस भय को तो धारण करना चाहिए। और जो पाप करना है, अत्याचार की प्रवृत्तियां हैं, अन्याय है, निषिद्ध आचरण है, इसमें भयभीत होना चाहिए। ये कार्य हमसे ना हो, ये हमारे हृदय में रहना चाहिए कि ये कार्य हमसे ना हो। कभी हमारा मन प्रेरित करे कि ये गलत आचरण, तो डर जाओ, नहीं नहीं ऐसा नहीं, गुरुदेव देख रहे हैं, प्रभु देख रहे हैं, शास्त्र विरुद्ध आचरण हो जाएगा, हमारा हृदय भजन से विमुख हो जाएगा। नहीं नहीं, तत्काल मन को शासित करो, उसको डर दिखाओ। अगर जन्म मृत्यु जरा व्याधि इन दुख दोषों का इसको मनन कराओगे तो ठीक हो जाएगा। इस डर को धारण करोगे तो ये डर करके प्रभु के चरणों की तरफ भागेगा। अगर भयभीत होकर प्रभु के चरणों की तरफ भागेगा तो अभय हो जाएगा। जो सभी तावा सरनाई रखियो ताई प्राण की नाई। ये डरना चाहिए। निषिद्ध आचरण तभी तक होता है जब तक हमारे हृदय में ये डर नहीं होता। होना चाहिए डर, सबके अंदर होना चाहिए। कोई हमसे पापाचरण ना हो जाए, कोई हमसे ऐसी गलती ना हो जाए। सच्ची मानिए, ये डर आपको भजन कराएगा, ये डर आपको महात्मा बना देगा, ये डर आपको निडर कर देगा, निर्भय कर देगा।
सांसारिक जड़ वस्तुओं की प्राप्ति की आकांक्षा और उनकी रक्षा का उद्देश्य जब तक रहेगा तब तक आप इस स्थिति के साधक नहीं हो पाएंगे। ये संसारिक भोग खूब एकत्रित हो, ये बने रहे, शरीर स्वस्थ रहे, हम खूब भोगों को भोगें, वो अभय पद को प्राप्त नहीं होगा, क्योंकि वो सावधान नहीं है। वो जड़ वस्तु की प्रधानता रखने वाला प्रभु के चरणारविंद से विमुख, वो तो निरंतर भय को ही प्राप्त होता रहेगा। लेकिन जिसने लक्ष्य बना लिया है भगवत चरणारविंद की प्राप्ति, और ये डरता रहता है कि कहीं शास्त्र गुरु के विमुख आचरण ना हो जाए, कहीं भजन ना छूट जाए, वो इस संसार के समस्त भयों पर विजय प्राप्त करके निर्भय पद का अधिकारी हो जाता है। ध्यान देने योग्य बात यह है कि जब साधक का आचरण बिगड़ जाता है, बाहर से तो हम वैष्णव हैं, बाहर से तो हम भगवत मार्ग के पथिक हैं, वो अंदर से हमारे विरुद्ध आचरण हो रहे हैं, तो बिना किसी बाहरी भय के हम भयभीत रहते हैं। अंदर से देख लेना, आप डरते रहते हैं, आपके अंदर एक संकल्प, एक कल्पना आपको भयभीत करती रहती है, कहीं ऐसा हो गया तो, कहीं ऐसा हो गया तो, अचानक आपके हृदय में एक भय सवार रहता है। ये भय तभी होता है जब आपके द्वारा कोई बुरा आचरण होता है, धर्म विरुद्ध आचरण होता है, और ऐसा होता है अनुभव करके बिना कारण के आप भयभीत रहेंगे। ये जो संसार में ज्यादा डिप्रेशन में पहुंच जाते हैं, इन्होंने मनमानी आचरण किया है, इसी के कारण उनका मन इस स्थिति में आ गया, हर समय भय प्रदान करता रहता है। जो भजन करने वाला है, शास्त्र के अनुकूल चलने वाला है, वो भयभीत नहीं होता। निर्भय ये महान दैवी संपदा है। ये अभय प्रभु की तरफ से उसके हृदय में उदय हो जाता है, वो भय का त्याग कर देता है। अगर आप भयभीत हैं, शरीर में रोग आने पर, कोई न कोई विपत्ति आने पर, निंदा होने पर, अपमान होने पर, अवहेलना होने पर, तो अभी आप प्रभु के सच्चे शरणागत नहीं हैं। सच्चे शरणागत को ये सारी प्रतिकूलताएं प्रभु के स्मरण में और गाढ़ भाव में तन्मय कर देती है। वो भयभीत नहीं होता, वो अपमान से भयभीत नहीं होता, निंदा से भयभीत नहीं होता, वो रोगों से भयभीत नहीं होता। अगर ये भय है तो शरीर आसक्ति में हो, कहीं ना कहीं आपके द्वारा विषय वासना के खेल हो रहे हैं, आप प्रभु के पूर्ण आश्रित नहीं है। नहीं तो प्रभु के आश्रित होते ही निर्भय हृदय में जागृत हो जाती है वृत्ति, कहीं कोई भय नहीं। ये ध्यान देने का विषय है। आप अंदर से देखिए, अगर आप अंदर से प्रभु के अनुकूल चल रहे हैं, प्रतिकूलस्य वर्जनम, तो आप निर्भय होंगे। यदि आप प्रभु के प्रतिकूल चल रहे हैं तो कोई जाने ना जाने आप अपने आप में भयभीत रहेंगे, दंड है।
ये उस पाप प्रवृत्ति का प्रतिकूल आचरण का दंड है। आप कल्पनात्मक भय से भयभीत रहेंगे और कोई महान अपराध बन जाए तो आप अपने आप अपने शरीर को दंड देने लगेंगे, आप क्लेश से युक्त हो जाएंगे। यहां तक होता है कि अपने हाथ से जहर खाना होता है उसको, यदि भयंकर अपराध बन गया तो अपने हाथ से फांसी लगानी होती है। बड़ा विचित्र विधान है ये। अवश्य में भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम। इसीलिए हरि के चरणों के आश्रित होकर निरंतर सावधानी पूर्वक, ये डरना सावधानी है कि हमारे द्वारा कहीं वैष्णव अपराध न बन जाए, कहीं शास्त्र विरुद्ध आचरण न बन जाए। क्योंकि यदि आप ऐसा करके और ये सोच रहे हैं कि कोई जान नहीं रहा तो वो, वो कर्म ही आपको भयभीत करता रहेगा, वो कर्म ही आपके हृदय में जलन पैदा करेगा, अशांति पैदा करेगा, आपके हृदय में अज्ञान वृत्ति बढ़ेगी। क्या मिला? मिला क्या? अंदर क्लेश, अशांति, और आगे चल करके उसका परिणाम दुर्गति। हरि आश्रित होकर के श्री कृष्ण अनुकूलेन प्रतिकूलस्य वर्जनम, प्रभु के अनुकूल चलने का तात्पर्य है गीता भागवत आदि में जो श्री भगवान अपने श्री मुख से उपदेश कर रहे, ऐसा चलो तो हमारे प्रेम रस को प्राप्त होगे, ऐसे चलो तो तुम्हें ब्रह्म बोध हो जाएगा, ऐसे चलो तो तुम योग को प्राप्त हो जाओगे। हम उसके प्रतिकूल चलेंगे तो हम भयभीत रहेंगे। जैसे कौरवों की ग्यारह अक्षौहिणी सेना के जब बाजे बजे तो पांडव सेना में कोई भी भयभीत नहीं हुआ, लेकिन जब पांडवों की सात अक्षौहिणी सेना के बाजे बजे तो कौरवों के हृदय विदीर्ण हो गए। क्यों? वो अधर्म के पक्ष में है और ये धर्म के पक्ष में है। जब धर्म के पक्ष में चलोगे तो निर्भयता रहेगी। जब शास्त्र सदगुरुदेव के अनुकूल चलोगे, प्रभु उनके साथ है, अर्थात वो प्रभु को लिए हुए है, इसलिए उनकी ग्यारह अक्षौहिणी सेना के बाजे बजे, शंख आदि बजे, कोई भय नहीं पांडव, क्योंकि प्रभु हैं और वो प्रभु के विरोध में खड़े, धर्म विरुद्ध है। तो सात अक्षौहिणी सेना के जो ही बाजे बजे भयभीत हो गए, सबके हृदय विदीर्ण होने लगे। क्यों? क्योंकि वो अधर्म से युक्त है। अगर आप अधर्म से युक्त हैं तो आपका हृदय भययुक्त हो जाएगा, बिना किसी भय की घटना के आप भयभीत हो जाएंगे। और धर्म युक्त है तो भयंकर भय की स्थिति आने पर भी आपका हृदय निर्भय रहेगा, पक्का निर्भय रहेगा, बेपरवाह रहेंगे। आपकी मस्ती में कोई भी ऐसी बाहरी परिस्थिति नहीं कि फर्क डाल सके। यही तो भगवत शरणागति का प्रताप है। शरीर हमारा है, हमें अच्छे अच्छे भोग मिलने चाहिए, यही वृत्ति हमें बांधे हुए है। प्रभु हमारे है, निरंतर प्रभु सुमिरन हो, यही हमारे मोक्ष का कारण बनेगा। इसे विभाग करके देख ले अंदर, मैं शरीर हूं, अच्छे अच्छे सुख आराम भोग सामग्री मिले, चाहे धर्म से चाहे अधर्म से, यही तुम्हारी दुर्गति का कारण है। प्रभु मेरे हैं, मुझे प्रभु के अनुकूल चलना है, सतत प्रभु स्मरण करना है, निर्भय पद में विराजमान हो जाएंगे। प्रभु की तरफ चलने वाले साधक को प्रभु पर जितना अधिक विश्वास होता जाता है, जितना प्रभु के ऊपर पूर्ण रूप से आश्रित होता जाता है, उसका भरोसा बढ़ता जाता है, उतना ही उतना वो अभय हो जाता है। पूर्ण भरोसा पूर्ण अभय। अगर हमें अभी कुछ भय है तो अभी कुछ कमी है शरणागति में। नहीं, सच्ची मानिए, अगर प्रभु के प्रति शरणागति हो गई तो खास बात होती है, स्वरूप का अनुभव हो जाता है। जो ही प्रभु से अपनापन हुआ तो सबसे पहला लाभ होता है अपने स्वरूप का बोध। मम दर्शन फल परम अनुपा, जीव पाओ निज सहज स्वरूपा। आनंद स्वरूप अपने स्वरूप का अनुभव हुआ। अब किसका भय? भय किसका? जो भयावा था वो शरीर राग था। अपना स्वरूप तो चेतन अमल सहज अविनाशी, अविनाशी का कोई विनाश कर ही नहीं सकता। नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहाति पावकः न चैनम क्लेदयन्त्यापो न शोष्यति मारुता। फिर भय कैसा? स्वरूप का अनुभव हुआ, निर्भय हो गया। प्रभु के चरणों की आसक्ति होते ही पहला कार्य होता है स्थूल सूक्ष्म कारण तीनों देहों के राग का नाश और अपने स्वरूप का अनुभव बिना प्रयास के। स्वरूप का अनुभव होता है। उसी स्वरूप अनुभव की स्थिति में वो पूर्ण निर्भय हो जाता, कोई भय नहीं होता उसके हृदय में। पर यह होता है तब जितना अधिक विश्वास अपनापन प्रभु से होता जाता है तब। अभी हमारी धरा क्या है, हम शरीर को लेके चल रहे हैं, शरीर की प्रधानता है, भोगों में सुख बुद्धि है, शरीर के दुख सुख से हम प्रभावित हो रहे हैं, तो हमको ये गुण धारण करने चाहिए। प्रतिपल प्रभु के स्मरण में, प्रभु के बल में, प्रभु के भरोसे में हमारा एक एक मिनट जाना चाहिए। कहीं अन्य का भरोसा नहीं, अन्य का आश्रय नहीं, अन्य का चिंतन न बनने पावे, ये हमें सावधानी रखनी है।
संसार शरीर ये एक है, स्वरूप और प्रभु ये हमारी सजाती है। ममई वांशो, हमारा स्वरूप और हमारे प्रभु ये एक पक्ष है, शरीर और संसार ये एक पक्ष है। शरीर संसार के पक्ष में रहेंगे तो भयभीत होना पड़ेगा, प्रभु और स्वरूप के पक्ष में रहेंगे तो निर्भय पद का आपको स्वाभाविक अनुभव हो जाएगा। प्रभु के नाम से आपका संबंध जुड़े, प्रभु के रूप से संबंध जुड़े, शरीर के नाम रूप से संबंध हटे। ये जो शरीर का नाम है, शरीर का ये जो रूप है, ये मेरा नहीं है, पर वो ऐसा फंस गए हैं कि लगता है जब दर्पण से देख करके तिलक लगाए तो लगता है मेरे को तिलक लग रहा है, लग रहा है मैं ऐसा हूं। बस यही अज्ञान है। इस अज्ञान को हम भजन बल से, प्रभु के आश्रय बल से इसे मिटाएं। सत्य संशुद्धि, अंतःकरण का शुद्ध हो जाना सत्य संशुद्धि कहा गया है। प्रभु कह रहे हैं अभयम सत्य संशुद्धि। ये जो सत्य संशुद्धि है ये अंतःकरण की पवित्रता का स्वरूप है। जब हमारा मन संसार के प्रति भोगों का संकल्प करता है तो मलिन है, और जब प्रभु की सेवा का प्रभु के लिए संकल्प करता है तो निर्मल होने लगता है। जब हमारी बुद्धि ये निश्चय करती इस भोग में सुख है, ये भोग में सुख है, इस पद में सुख है, इस मान में सुख है, इस प्रशंसा में सुख है, तो वो मलिन बुद्धि है। और जब वो निश्चय करती है कि परमात्मा प्राप्ति में सुख है, भगवत प्राप्ति में सुख है, प्रियालाल की लीला चिंतन में सुख है, ये पवित्र बुद्धि है। जब हम ये स्वीकार करता है कि मैं ब्राह्मण हूं, मैं क्षत्रिय हूं, मैं वैश्य हूं, मैं शूद्र हूं, मैं अमुक आश्रम का, मैं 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 ये, मैं रूपवान, मैं गुणवान, मैं विद्यावान, मैं समाज में प्रतिष्ठित व्यक्ति आदि आदि, ये मलिन है मैं। और मैं प्रियालाल का सेवक, दास, दासी, जो भी भाव गुरुदेव के द्वारा मिला हुआ है, जो प्रियालाल से जुड़कर मैं है या जो स्वरूप स्थिति का मैं है, ये निर्मल मैं है, ये पवित्र मैं है। जब हम संसार के नाना प्रकार के नानात्व का चिंतन करते हैं तो मलिन अंतःकरण है। और जब हम प्रभु की लीलाओं का चिंतन करते हैं, प्रभु के नाम का, प्रभु के रूप का, मुरारी पादार्पित चित्त वृत्ति, वो पवित्र चित्त है। तो प्रभु से जुड़ा हुआ मन बुद्धि चित्त हम, ये पवित्र अंतःकरण है। और जगत का चिंतन, जगत का संकल्प, जगत की अहमता, ये सब मलिन अंतःकरण है। अंतःकरण तभी शुद्ध माना जाएगा जब स्वाभाविक उसमें भगवत स्फूर्ति हो। कब होगी? बहुत सरल उपाय है, इसको अपना ना मानना।
पर जब अंतर्मुखी साधक नहीं, वो समझ ही नहीं पाएंगे इस बात को। अंतःकरण ऐसे दिखाई दे रहा है जैसे बाहर से आप दिखाई दे रहे हैं। ऐसे अंतर्मुखी साधक को एक एक वृत्ति दिखाई, एक एक वृत्ति साकार रूप दिखाई देती है। ये काम, ये क्रोध, ये ईर्ष्या, ये द्वेष, ये मद, ये अमुक अमुक वृत्ति अंदर पूर्ण। जो अंतर्मुख निरंतर भगवत चिंतन करता रहता है, कोई भी ऐसी एक वृत्ति स्फुरणा भी नहीं है जो उसके चिंतन से बाहर निकल जाए, सब उसके सामने आती रहती है। देखो ये मलिन स्फूर्ति हुई, ये पवित्र स्फूर्ति हुई, वो देखता रहता है। देखता कौन रहता है? जो अंतःकरण को अहम भाव से स्वीकार नहीं किए हुए। अभी देखो, मेरा मन राजी तो मैं राजी, मेरा मन ना राजी तो मैं, मैं नहीं राजी, मेरा मन अनुकूल तो वो वस्तु अनुकूल, वो व्यक्ति अनुकूल, मेरा मन उसे प्रतिकूल कह दे तो हमारे प्रतिकूल। मतलब हम मन में तदात्म किए हैं, अंतःकरण में तदात्म किए हैं, कभी शुद्ध नहीं हो सकता अंतःकरण। अंतःकरण के दृष्टा बने, वो हमसे अलग है, उसे तदात्म भाव से, उसे मैं भाव से सेवन मत कीजिए। समझ में आ रहा है? हम अलग हैं, अंतःकरण अलग है। करण, जैसे लोहार के करण है, हथौड़ा, बसुली, ये सब करण है उसके, तो वो अलग है और उसका करण अलग है। ऐसे ही मैं अलग हूं और ये अंतःकरण अलग है, ये करण है, इनके द्वारा हम ये सब जगत प्रपंच की क्रियाएं होती हैं या भागवतिक क्रियाएं होती हैं, पर यह है करण। इन करण के आप हैं दृष्टा, आप अंतःकरण नहीं हो। हमारी जितनी चेष्टाएं होती है अंतःकरण बन के हो रही, अंतःकरण अहम धर्म से हो रही, कर्ता भाव से हो रही। अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता मिति मन्यते, मैंने ये सोचा, मैंने ये किया, मैं ये करूंगा, आदि आदि। वो जो संकल्प हो रहा है, जो चिंतन हो रहा है, जो मनन हो रहा है, जो निश्चय हो रहा है, वो अंतःकरण में हो रहा है। आप उसके दृष्टा, आप उसके जांचने वाले हैं, ना कि आप अंतःकरण हैं। ये बड़ा सूक्ष्म विषय है। जब तक आप अंतर्मुख नहीं हुए तो आप देख ही नहीं पाएंगे कि अंतःकरण कहते किसे है। ये केवल यहां लिखा नहीं, अंदर है, अलग है। और ये किसी अल्ट्रासाउंड में या वो एक्सरा मशीन में आने वाला नहीं। ये ऐसा है क्षेत्र कि ये आज तक कोई यंत्र नहीं बना कि देखो ये अंतःकरण आया, देखो ये बुद्धि और देखो ये मन, ये चित्त, ये हम। इसीलिए कितना भी विज्ञान बढ़ गया हो, अध्यात्म ज्ञान से बढ़कर के नहीं है। आज तक कोई भी यंत्र की रचना हुई हो कि ये छाती लगाओ, बोले हाँ देखो ये अंतःकरण, देखो ये मन, ये बुद्धि, ये चित्त, ये हम, ऐसा नहीं। और उपासक गुरु प्रताप से जब अंतर्मुख होता है तो एक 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 वृत्ति, अंतःकरण की एक एक वृत्ति उसको दिखाई देती है।
ये काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ये सब ऐसे दिखाए, ये ये वृत्ति आई, ये वृत्ति आई, ये वृत्ति आई, और एक का निषेध और एक की स्वीकृति। जो हमारे अनुकूल है उसका हम निषेध नहीं करते, उसे स्वीकार करते। मन संकल्प कर रहा है, भागवतिक स्वीकृत है, लेकिन हम वो हमारा संकल्प नहीं है, ये सूक्ष्म अंदर का विषय है, वो हमारा संकल्प नहीं, हम उसके निर्णायक हैं, ये ठीक है, ये नहीं ठीक है। श्री कृष्ण अनुकूल और प्रतिकूल से वर्जनम, उसे रोक। बहुत जल्दी अंतःकरण शुद्ध होता है। यहां जरा सी वृत्ति बिगड़ी, हम रोना शुरू कर दिए, आज मुझे बहुत परेशानी, मुझे परेशानी किसको, परेशानी किसको? अब आप विचार करो अंदर से देखो, साधक हो, साधक वही जो विवेकवान है, विचारवान, ये मन को परेशानी, गलत संकल्प किया, भोग जल, गंभीर होकर भगवत चिंतन कर रहा है। या हम जलन उसकी अपनी मानते हैं, हर्ष अपना मानते हैं, शोक अपना मानते हैं, क्रिया अपना मानते हैं। यही अज्ञान है, यही फंसा हुआ मूढ़ बुद्धि वाला है। सावधान हो जाए। साधक को अपने अंतःकरण को विशुद्ध करने के लिए, मल विक्षेप आवरण से रहित करने के लिए सबसे पहला कार्य है कि अंतःकरण मैं नहीं हूं। ये मन, ये बुद्धि, ये चित्त, ये अहम मैं नहीं हूं, मेरे करण है, ये बैठाना होगा। अब हमारे मन में कोई बात आ गई, इतने विचलित हो गए, अरे क्यों? उस मन में तदात्म भाव ना करो। देखो मन में वो बात आई, सही नहीं है, ठीक, हम नहीं मानते। कोई व्यक्ति आकर के हमें कोई सलाह दे रहा है, मेरे अनुकूल नहीं है तो नहीं मानते, हम लड़े क्यों उससे, परेशान क्यों हो जाए, उसने हमें सलाह दी, वो है अपना बोल रहा है। ऐसे ही हम अंतःकरण को निरपेक्ष भाव से देखें। ये बुद्धि कह रही इसमें सुख है, लेकिन वो प्रतिकूल है हमारे परमार्थ के, हम नहीं मानते उसकी बात और ना दुखी होते हैं। ये जो अंदर से खिन्न हो जाना, दुखी हो जाना, परेशान हो जाना, ये ठीक नहीं है। ये आपके परास्त होने के लक्षण हैं। आप भगवत स्मरण परायण हुए, आनंदित रहो, क्योंकि वो करण आपको परास्त नहीं कर सकते। बिना आपके हथौड़ा अपने आप थोड़ी उठेगा कि जाकर के कार्य करने लगे। वो करण है आपका, आप ही उठा के चलाओगे, पर वो तदात्म होने के कारण हम ये रहस्य जान नहीं पाते। और वो जैसा बोले हम तो नहीं चाह रहे थे, पर ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने हमारे माइंड में बैठकर, बुद्धि में बैठकर के जबरदस्ती करा लिया हो। नहीं, तुम्हारा ज्ञान और कुछ नहीं है। बोले वो कोई है, कोई ऊपरी चक्कर है मुझसे कर। अरे वो ऊपरी चक्कर नहीं, भीतरी चक्कर है। देखो भीतरी चक्कर को सुधार लो, ऊपर कोई चक्कर ही नहीं है। ऊपर तो वासुदेवा सर्वमिति, एकमात्र मेरा गोविंद का ये जगन नाटक वैभव चल रहा है। अंदर से ठीक कर लो, अंदर से।
पर्दे में जो सीन दिखाई दे रही वो पीछे से फोकस आ रहा है, पीछे से वहां से बंद करवा दो, पर्दा खाली है, एकदम खाली है, कुछ नहीं है। जे जाने जग जाए हेराई, जागे जथा स्वपन भ्रम जाई। ये आपके अंदर से फोकस पड़ रहा है त्रिगुण का, रंग बिरंगा, हाँ, सतोगुण रजोगुण तमोगुण का, वो अंतःकरण रूपी पर्दे पे पड़ रहा है। और ये करण जो है संकल्प विकल्प मनन चिंतन अहम, ये सब वृत्तियां आपको निश्चयात्मिका बुद्धि परमात्मा की तरफ ना होने के कारण ऐसा जंजाल दिखा रही। ओ बड़ा अद्भुत संसार, कितना कहीं सुखद कहीं दुखद कहीं ऐसा कहीं, ये द्वंद्वात्मक जगत केवल भास रहा है, पर्दे में भास रहा है, वो कुछ नहीं रहा। वो सब पीछे से संकल्प का फोकस पड़ रहा है, सतोगुण रजोगुण तमोगुण का, और रंग बिरंगा नानात्व तो आपके सामने इस जगत रूपी पर्दे पे दिखाई दे रहा है। जो भी दिखाई दे रहा है वो केवल परमात्मा तत्व के प्रकाश से दिखाई दे रहा है। लाख घड़े हैं, लाख घड़ों में अलग अलग रंग का पानी भरा है और उसमें लाख सूर्य रंग बिरंगे दिखाई दे रहे हैं। बाबा उसमें एक भी सूर्य नहीं, वो ऊपर से उस सूर्य का केवल प्रकाश, क्योंकि लाखों घड़े फोड़ दो तो सूर्य पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा, क्योंकि वहां सूर्य है ही नहीं, केवल दिखाई दे रहा है। ऐसे एकमात्र श्री कृष्ण की प्रकाश से ये नानात्व प्रकाशित दिखाई दे रहा है। हम अज्ञान के कारण नहीं जान पा रहे, अगर जब जान पाएंगे तो ये सब नहीं, केवल श्री कृष्ण है, केवल श्री, ये जो सब है वो पर्दे पे दिखाई दे रहा है, त्रिगुण के फोकस से दिखाई दे रहा है। आप गुणातीत स्थिति में आइए, देखिए तो आपको दिखाई देगा एकमात्र भगवान श्री कृष्ण के सिवा कुछ नहीं है। एक, अनेक नहीं है, अनेक उस फोकस का प्रभाव है, त्रिगुण के फोकस का, सतोगुण रजोगुण तमोगुण के प्रकाश में आप देख पा रहे हैं अनेक। और जहां आप त्रिगुणातीत हुए तो देखेंगे एक, केवल एक, ये नाना तो नहीं, केवल एक। जैसे गोपी जनों को श्याम दिखाई दे रहे, तुलसीदास जी को राम दिखाई दे रहे, वेदांत दर्शी महापुरुषों को ब्रह्म दिखाई दे रहे, युगल उपासकों को युगल दिखाई दे रहे। तो हमारे अंदर की जो दृष्टि गई परमार्थ की, वो स्वरूप असली, नहीं तो त्रिगुणात्मक दृष्टि से तो सब देख रहे हैं। अंतःकरण से जो अपनापन है, इसको बिना मिटाए अंतःकरण सत्य संशुद्धि नहीं होगा, वो अंतःकरण पवित्र नहीं होगा, वो मलिन अंतःकरण माना जाता है, जिसमें मैंपन का आरोप हो गया। ये मैंपन प्रभु के चरणों में हुआ, अंतःकरण के दृष्टा बने, आप अंतःकरण पर विजय प्राप्त कर लेंगे। ज्ञानी का अंतःकरण लय हो जाता है, भक्त का अंतःकरण भगवत स्वरूप हो जाता है। मन श्री कृष्ण, बुद्धि श्री कृष्ण, चित्त श्री कृष्ण, अहम श्री कृष्ण, ये अंतःकरण भक्त का। और ज्ञानी का लय हो गया, आत्मस्वरूप में लय हो, उसकी सत्ता ही नहीं रहेगी, अंतःकरण लय हो गया, वो जीवन मुक्त महापुरुष हो गया, भक्त महान प्रेमी भक्त हो गया। ये अंतःकरण ही हमें फंसाने वाला है। पर हम अंतःकरण में इतने तन्मय कि ये मान ही नहीं रहे कि हमारे करण है, हम इसे अपना स्वरूप मान रहे हैं।
साधक को पुराने पापों को दूर करने के लिए या किसी परिस्थिति के वशीभूत होकर किए गए नए पाप को दूर करने के लिए कोई अलग से प्रायश्चित करने की आवश्यकता नहीं है। जो भक्ति मार्ग में चल रहा है वो भजन करते हुए अंतःकरण से अपनापन हटा ले, बात बन गई। जानते हो क्या प्रायश्चित होता है? जब आप भजन मार्ग में आगे बढ़ेंगे, अंतःकरण से अपनापन नहीं करेंगे तो उसमें आग पैदा होती, जलन। वो जलन सब प्रायश्चितों का प्रायश्चित है। वो जो अंदर जलन हो रही है, असहनशीलता बढ़ रही, जैसे एक वेग आया कोई काम का, क्रोध का, और आप उसके अनुसार चेष्टा नहीं की, आप विवेक के द्वारा तत्काल के अंतःकरण में विकार स्फुरित हुआ है और ये प्रतिकूल है हमारे मार्ग के, हम उसे स्वीकार नहीं करते, तो अब वो आग पैदा होगी, वो जलेगा। वो जो जलन सह गए तो आपको और कोई उपाय करने की जरूरत नहीं, आप परम निष्पाप होते चले जा रहे, आपका अंतःकरण पवित्र होता चला जा रहा है। और आपके मलिन अंतःकरण में ही नवीन पाप की वासना होती है। अंतःकरण निर्मल होने पर पाप की वासना नहीं रह जाती, पाप की प्रवृत्ति तक का नाश हो जाता है। क्योंकि हम जिस मार्ग में चल रहे हैं, नाम धाम रूप लीला, ये पाप और पाप प्रवृत्ति दोनों का नाश कर रही है। उपासक को किसी अन्य प्रायश्चित या अन्य क्रियाओं की तरफ ध्यान नहीं देना, अंतःकरण से अपनापन हटा के प्रभु के चरणों में और निरंतर भजन प्रवृत्ति, उसमें जो ताप हो रहा है वो हमारे लिए मंगल विधान है। वो हमारा अनंत जन्मों के जो संस्कार हैं, जो वासनाएं हैं, उनको भस्म करने के लिए वो आग काम कर रही। और हम सोचते हैं कि वो आग शांत हो जाए, विचार करते हैं कैसे शांत होगा, बोले ये कामना ही अगर इसकी हम पूर्ति कर ले, वो कामना के अनुसार भोग कर ले तो मुझे शांति मिल जाएगी। धोखे में हो गए। अंतःकरण की पापमयी स्फुरणा को आप अपने सुख का हेतु मानकर चेष्टा बंद गए, यही हमसे चूक हो जाती है। ध्यान देने योग्य विषय है। अंतःकरण में जो स्फुरणा हो रही, प्रतिकूल स्फुरणा के अनुसार हमारे हृदय में बात आती है, अगर ये भोग मिल जाए, ये चाह पूरी हो जाए तो मेरा अंतःकरण शीतल हो जाए, मैं सुख में हो जाऊं, बस यही हम बंध जाते हैं। सावधान उपासक। और ये सावधानी है भजन। अगर भजन नहीं हो रहा तो केवल सुन लो, करोगे वही। भजन है तो हर समय ईस भजन सारथी सुजाना। जैसे सारथी है ना, ड्राइवर है ना, बहुत सावधान चतुर हो तो कहीं भी लड़खड़ाएगा नहीं, कहीं भी वो किसी से भिड़ने नहीं देगा और हम सुरक्षित यात्रा अपनी तय कर लेंगे। अगर निरंतर भजन होता है तो आपका निश्चित समझो परम मंगल हो जाएगा, कोई भी विषय आपको परास्त नहीं कर पाएगा। और ये भजन स्वयं से होता है। जब हम स्वयं स्वीकार कर लेते हैं मैं प्रभु का हूं, तो स्वाभाविक प्रभु की स्मृति, प्रभु के प्रति एक जो अपनापन है वो सच्चा भजन है। अभी क्या है, शरीर संसार से अपनापन करके हम प्रभु का भजन कर रहे हैं तो प्रभु का भजन हुआ साधन और साध्य बन गई अनुकूलता, साध्य बन गया सम्मान, साध्य बन गया इंद्रियों का विषय भोग, घाटा हो रहा है।
यद्यपि ना से अच्छा है, लेकिन जहां हमें पहुंचना है उसके लिए ये बहुत हानिकारक विषय है। हमारे साधन भी प्रभु, हमारा साध्य भी प्रभु हो जाए, बड़ा आनंद का विषय है। बस केवल अंदर से थोड़ा सुलझना है, और वो सुलझन भजन है। भजन भजन बिना है सब केवल वार्ता रह जाएगी। भजन है तो एक एक बात आपको समझ में आएगी, आपकी अंतर्मुखता बढ़ेगी, आप अंतःकरण के दृष्टा बनेंगे, आप अंतःकरण के निर्णायक बनेंगे। ये प्रतिकूल है, ये अनुकूल है, जो भगवत चिंतन बढ़ाने वाला है उसे स्वीकार कर लेते, जो भगवत चिंतन में बाधक उसे त्याग देते। इससे आपका अंतःकरण शुद्ध हो जाएगा। जिसका अंतःकरण भगवत स्वरूप हो गया वही महात्मा है। अंतःकरण हमारा मलिन हो रहा है, हमारी बुद्धि मलिन हो रही है, शरीर रोगी अंतःकरण निरोगी है तो आप महात्मा हैं, महाआनंद का अनुभव होगा। शरीर स्वस्थ है, अंतःकरण मलिन है, रोगी है, वासनाओं से जल रहे हैं। इसलिए आवश्यक है इस अंतःकरण को शुद्ध करना, और इसके शुद्ध करने का सबसे बढ़िया उपाय है इसको मैं न मानना, इसको अपना न मानना, इसमें तदात्म ना होने देना। साधक में एक भावना बन जाती है कि साधन भजन करना अलग काम है और व्यापार धंधा नौकरी आदि करना ये अलग काम है। वो दो विभाग कर लेता है कि भाई ये साधना की बातें जो है ये तो विरक्तों के लिए है, और हम तो हैं व्यापारी, हम हैं गृहस्थ, हम हैं संसारी। ये विभाग ठीक नहीं है। आप प्रभु के अंश हैं, प्रभु की प्राप्ति के लिए आपको मनुष्य शरीर मिला हुआ है, तो आप जो भी कार्य कर रहे हैं प्रभु की सृष्टि का कार्य कर रहे हैं, प्रभु की प्रसन्नता का हेतु मान लीजिए। अंतःकरण धर्म से ऊपर उठने के लिए वही आपका कार्य करने लगेगा। जो व्यापार कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, हम इधर माला चला रहे हैं, आरती कर रहे हैं, दोनों का बराबर फल होगा। आप इस बात पर विश्वास कीजिएगा। प्रभु के लिए कर रहे हैं, धर्म युक्त कर रहे हैं, शास्त्र सिद्धांत के अनुसार कर रहे हैं, वही भक्ति का रंग आपके हृदय में छा जाएगा। हम दो विभाग कर लेते हैं कि वो तो संसारिक कार्य है और वो भजन का कार्य है, इसलिए व्यापार आदि व्यवहार आदि में वो झूठ कपट छल ये सब करता रहता है कि हम तो संसारी आदमी हैं, हमें परिवार चलाना है, इसलिए मुझे ये सब छल कपट झूठ आदि करना पड़ता है। और वो अपने को छूट दे देता है कि हमारा कोई भजन करना लक्ष्य तो है नहीं, क्योंकि हम तो गृहस्थ हैं, बाल बच्चे पढ़ाना लिखाना रुपया पैसा कमाना, ये गलत बात है, ये गलत है। आप अपनी स्वीकृति बहुत गलत कर रहे हैं। ये स्वीकृति आपका पतन कर देगी, आपका नाश कर देगी। साधक को चाहिए कि चाहे वो गृहस्थ हो चाहे विरक्त हो, दोनों को चाहिए कि सावधान होकर जो भी कार्य उसे मिला हुआ है वो भगवत प्रसन्नता के लिए शास्त्र के अनुसार भगवत स्मरण करते हुए करे। तीन बातें, भगवत प्रसन्नता के लिए, शास्त्र आज्ञा, गुरु आज्ञा के अनुसार और भगवत स्मरण करते हुए कुछ भी अगर वो शास्त्र के अनुसार आप कार्य कर रहे हैं, भले युद्ध क्यों ना हो, गर्दन काटने वाला कार्य क्यों ना हो, आप परम पद के अधिकारी होंगे। तीन बात होनी चाहिए, प्रभु के लिए कर रहे हैं क्योंकि ये संपूर्ण सृष्टि प्रभु की है और ये शरीर शास्त्र के अनुसार चेष्टा करेगा तो वो प्रभु की प्रसन्नता का हेतु हो, ऐसा हृदय से मान लीजिए। और खास बात अंदर की, भगवत स्मरण का तार न टूटे, मामनुस्मर युद्ध च। आप देख लीजिए, चाहे आप व्यापार कर रहे हो, चाहे आप नो, श्री रैदास जी महाराज को इसीलिए बड़े बड़े चूक कर जाते थे योगी जन, बड़े बड़े संत जन, कि वो प्राय सहज भाव में दिखाई देते। ऐसा भी आया चरित्र में कि वो बाजार में जाकर के और ऐसे बैठ जाते और जूते गांठते और ऐसा चमड़ा लाते और वो ऐसे कठोता में ऐसे धोते। वो देखो क्रिया कैसी हो रही है, कैसी क्रिया है, लेकिन प्रभु की प्रसन्नता के लिए शास्त्र मर्यादा के अनुसार वो बर्ताव कर रहे और सतत भगवत स्मरण चल रहा है। तो बड़े बड़े योगियों को भी आश्चर्यचकित करने वाली उनके पास वो वृत्तियां देखी गई, सिद्धियां देखी गई, भगवत अनुराग देखा गया उनके हृदय में। महापुरुषों ने जन्म लेकर के आचरण करके हमको दिखाया कुछ भी। वो एक मांस काट के बेचते, और सदन कसाई क्या सदन क, मांस काट, अब कितना निंदनीय कार्य है आप देखो, लेकिन शास्त्र मर्यादा के अनुसार कसाई कुल में जन्म हुआ है, उनकी कुल परंपरा से चला रहा है, वो ऐसा कर रहे और परम ज्ञान उनको, परम ज्ञान, महाभारत में प्रसंग आता है कि उनको ज्ञान अनुभव कराने के लिए एक कश्यप नाम के ब्रह्म ऋषि को भेजा गया था। वो पतिव्रता पत्नी ने भेजा था कि अभी तुम अधूरे हो, जाओ उनके पास। आश्चर्यचकित बात, वो पतिव्रता है, वो अपने पति को भगवान मानकर आराधना करती, तो वही उसको सारी सिद्धियां प्राप्त। सूक्ष्मता का विषय, ये जो अपने लोग बैठा लड़के ना, गृहस्थ है हम तो, हमारे लिए तो नौकरी व्यापार झूठ कपट छल कपट खूब ऐसे पशुता के आचरण करो, ऐसा कहीं छूट नहीं मिली। आप प्रभु के बंदे हैं, प्रभु के जन हैं, प्रभु के अंश हैं, प्रभु की प्राप्ति के लिए आपको अवसर मिला, चाहे आप गृहस्थ हो चाहे विरक्त हो। देखो एक प्रसंग आता है, कश्यप नाम के महात्मा थे, वो तपस्या के बड़े धनी थे, अर्थात बहुत तपस्या परायण रहते थे। एक दिन एक बगुली वृक्ष के ऊपर बैठकर आनंद ले रही थी, इतने में उसने वीट किया तो महात्मा के वैसे माथे पे वीट गिरा, तो उन्होंने गुस्सा होकर ऐसे देखा तो भस्म हो गई। अब उनको लगा कि बगुली भस्म हो गई, मेरी दृष्टि पड़ते देखो मेरा अपराध किया ना, वो ऊपर वीट कर दिया तो दृष्टि गई, मतलब पावर आ गया हमारे अंदर, सामर्थ्य आ गई, मैं तपस्या का बहुत धनी हूं। भिक्षा के लिए गए तो एक घर में आवाज लगाई, भिक्षाम दे, तो जो सद गृहस्थ की पत्नी थी वो निकली और उन्होंने कहा भगवान एक क्षण रुकिए, मैं अभी लाई। अंदर गई तो दूसरे दरवाजे से उनके पति आ गए और वो पति को साक्षात भगवान मान करके आराधना करती थी, पतिव्रता थी। पति को देखते ही वो भूल गई कि महात्मा दरवाजे पे खड़े हुए हैं। उनकी अगवानी की, उनको विराजमान किया, जल पिलाया और मृदु भाषण के द्वारा फिर एकदम याद आया कि उनका भगवान आपके घर में एक संत अतिथि पधारे दरवाजे पर, वो विस्मरण हो गया, उनको भिक्षा देना था। वो होगा पहले जाओ अतिथि का सत्कार करो। आज्ञा ली पति से, कुछ कंदमूल फल लेकर गई देने के लिए, तो महात्मा क्रोध में खड़े थे। उन्होंने कहा इतना समय हो गया तुम आई क्यों नहीं? तो उनका भगवान हमारे पतिदेव पधारे, तो उनकी अगवानी करना, उनको आसन में विराजमान करना, उनको जल पिलाना, फिर हम आज्ञा ले। तो बोले तुम हमें साधारण महात्मा समझती हो, पहले तो कहा खड़े रहो मैं भिक्षा ला रही हूं, फिर पति को सब कुछ तब उन्होंने कहा महाराज तुम समझते हो कि हम उस डाल की बगुली हैं कि देखोगे भस्म हो जाएंगे। और उनको लगा कि ये बात तो किसी ने देखा नहीं था। तो उनका है तुम कैसे जानी? बोले एक ही जन्म की नहीं कई जन्मों की बात तुम्हारी दिखाई दे रही है। मैं अपने पति चरणों की उपासना के बल से मैं सब कुछ जान रही हूं कि तुम क्या हो, कौन हो, कैसे हो, किस योनि में क्या थे, ये सब पता है। और वो तो कांप गए। देखो ना तो वो जंगल में गई, ना तो उसने तपस्या की, पति को भगवान मान के आराधना की। आप जो मान रहे हो कि मैं गृहस्थ हूं, हमारा काम है छल कपट व्यवहार, केवल भोगों को भोगते रहे, गलत बात। आप जहां हो जो सेवा आपको मिली, जैसे हमें सेवा मिली ये तो आपके लिए सेवा वो है, लेकिन हम दोनों नौकर स्वा-, स्वामी के हैं, प्रभु के हैं, ये बात मान लो तो जो हमें फल मिलेगा वो आपको मिलेगा। सतत भगवत स्मरण, जो आपको मिला हुआ है सेवा वो प्रभु की प्रसन्नता के लिए और शास्त्र मर्यादा के अनुसार, धर्म के अनुसार। पतिव्रता पत्नी ने कहा अभी तुम अधूरे ज्ञानी हो, तुम्हें पूरा ज्ञान नहीं है, आप जाइए, वो वहां कसाई, उनका नाम बताया सदन कसाई, जाओ वहां और वो उन तुम्हें ज्ञान देंगे, वास्तविक ज्ञान देंगे। अब तो चमत्कार तो हो ही गया कि एकांतिक वार्ता जानती है हमारी, एकांतिक चेष्टा जानती है, आज्ञा मानी और वहां गए तो देखा वो मांस काट काट के, क्या ये हत्यारा क्या उपदेश करेगा जो ऐसा कर्कश स्वभाव का है। चलने लगे तो उन्होंने कहा महाराज रुको, आपको अमुक गांव की पतिव्रता ने भेजा है ना, बिना टेलीफोन के टेलीफोन। तो वो और आश्चर्यचकित हो गए कि क्रिया तो इतनी मलिन और ऊंचाई इस कोटि की। वो कुछ क्षण रुको, हम व्यापार कर लेते फिर आपको बताते हैं। वो अपना कार्य पूरा किया, फिर स्नान आदि करके उनके साथ अपने पूजा गृह में गए तो देखा पूजा गृह में माता पिता विराजमान है, वयोवृद्ध माता पिता, साष्टांग दंडवत की, जैसे भगवान की आराधना ऐसे वो माता पिता की आराधना करते। फिर उन्होंने बताया कि ये हमारे कुल की परंपरागत कृत्य है, ये हम करते हैं, लेकिन हम अपने माता पिता को भगवान मान करके इनकी आराधना करते हैं, निरंतर भजन परायण रहते। अब आप देखिए, एक कसाई कुल में प्रकट हुए, माता पिता को भगवान मानकर वो सिद्धि प्राप्त किए, एक पतिव्रता होकर पति को भगवान मान के वो सिद्धि प्राप्त किए हुए है। तो क्या आप जो भी व्यापार नौकरी आदि कर रहे हैं वो क्या भगवान की आराधना नहीं होगी? जब युद्ध करना भगवान की आराधना है, अर्जुन कह रहे मैं संन्यास लूंगा, वो कह रहे नहीं युद्ध करो। प्रभु की आज्ञा के अनुसार प्रभु का स्मरण करते हुए प्रभु की प्रसन्नता के लिए जो कृत्य किया जाता है वो उपासना होती, वो आराधना होती। ये हृदय में बैठा लीजिए, इसके दो विभाग मत कीजिए, नहीं तो आप फंस जाएंगे। दो विभाग में ही फंसे, एक ही विभाग है, प्रभु ही प्रभु है और उन्हीं के हम सब सेवक हैं, चाहे वो गृहस्थ सेवक हो या विरक्त सेवक हो। ये अलग अलग पोशाक प्रभु के सेवकों की है, अलग अलग सेवा विभाग कर दिए गए हैं, लेकिन हम हैं एक ही स्वामी की, उन्हीं की प्रसन्नता के लिए लगे हैं। यदि हम ऐसी भावना से चले तो बहुत शीघ्र अंतःकरण पवित्र हो जाएगा, हमारे हृदय में निर्भयता आ जाएगी और भगवदानंद का स्फुरण होते ही हम जीवन मुक्त हो जाएंगे। इस संसार से मुक्त होकर प्रभु के अनुराग में डूबना, यही जीवन का परम लाभ है। शेष चर्चा आगे। श्री राधा वल्लभ लाल की जय। जय जय श्यामा, जय जय श्याम।
जय जय श्री vrindavan धाम।
जय जय श्यामा, जय जय श्याम, जय जय श्री vrindavan धाम।
हाँ, पावन राधे तेरो नाम,
पावन राधे तेरो नाम,
पावन राधे तेरो नाम,
पावन राधे तेरो नाम,
पावन श्री vrindavan धाम,
पावन श्री vrindavan धाम।
हाँ, जय जय श्यामा, जय जय श्याम, जय जय श्री vrindavan धाम।
जय जय श्यामा, जय जय श्याम, जय जय श्री vrindavan धाम।
श्री राधा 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 राधा,
राधा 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 राधा,
श्री राधा राधा Radha Radha.
Radha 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 Radha.
Shri Radha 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 Radha.
Radha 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 Radha.
Shri Radha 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 Radha.
Radha Radha Radha
Shri Radha Radha Radha.
Radha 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 Radha.
Shri Radha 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 Radha.
Radha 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 Radha.
Shri Radha Radha
Radha Radha
Radha Radha.
Radha Radha.
Shri Radha Radha
Radha Radha.
Radha Radha.
Radha Radha.
Shri Radha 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 Radha.
Radha Radha Radha.
Shri Radha Radha Radha.
Radha Radha Radha.
Shri Radha Radha Radha. Radha.
Radha Radha Radha.
Shri Radha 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 Radha.
Radha Radha.
Shri Radha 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 Radha.
Radha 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 Radha.
Shri Radha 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 Radha.
Radha Radha.
Shri Radha Radha
Radha Radha.
Radha Radha.
Radha Radha.
Radha राधा।
राधा राधा।
श्री राधा राधा राधा।
राधा राधा राधा।
राधा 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 राधा।
राधा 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 राधा।
श्री राधा राधा।
राधा राधा।
श्री राधा वल्लभलाल की महाप्रभु श्री हरिवंश चंद्र जी महाराज की श्री हित सेवक जी महाराज की समस्त सहचरी वृंद की श्री vrindavan धाम की श्री यमुना रसरानी की समस्त संत हरि भक्तन की श्री सदगुरुदेव भगवान की जय जय
जय। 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 श्री राधे श्याम।
जय जय
श्री राधे श्याम।
जय जय श्री राधे जय जय श्री तारी।
राधे श्याम।